Sachin Pilot अभी भले ही एक आम विधायक हों, पर Rajasthan में वो जनता के लिए किसी सीएम से कम नहीं है। और इसी का नतीजा है कि पार्टी में सिर्फ एक आम विधायक होने के बाद भी अपने जन्मदिन पर विश्व रिकॉर्ड बनाकर अपना परिचय दिल्ली तक दे दिया था। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Rajasthan Samvad और आपके साथ मैं हूं चेतना। प्रदेश में एक बार फिर से सियासी गर्माहट तेज हो गई है, जिसके चलते एक बार फिर से प्रदेश की जनता Gehlot vs Pilot देख सकती है। इस बार सियासी पारा चढ़ने के कारण किसी बगावत नहीं, बल्कि वो है जिसके कारण बगावत हो गई थी। दरअसल Gehlot सरकार की लाख कोशिशों के बाद भी कोर्ट के आदेश की पालना करते हुए सूबे में नगर निगम चुनाव कराने पड़ेंगे, जिसके लिए कोर्ट ने सरकार को 31 October तक का टाइम दे दिया है, जिसके चलते सियासी पारा एक बार फिर से चढ़ गया है। आपको बता दें कि ना तो Ashok Gehlot खुद और ना ही उनकी सरकार इन चुनावों को कराने के पक्ष में है, जिसके चलते सरकार तीन बार कोर्ट का दरवाजा खटखटा चुकी है, पर कोर्ट ने अभी अर्जियों को खारिज करते हुए 31 October के टाइम दे दिया है, जिसमें Jaipur, Jodhpur और Kota में नगर निगम चुनाव होने हैं। सरकार ने Corona का हवाला देते हुए मार्च 2021 तक का समय मांगा था, पर सूत्रों की माने तो इन चुनावों को टालने के पीछे का कारण Corona नहीं बल्कि Sachin Pilot है, क्योंकि ये बात सभी जानते हैं कि पायलट और Gehlot में अभी भी शीत युद्ध चल रहा है, तो Gehlot बिल्कुल नहीं चाहते कि पायलट किसी भी तरह बाजी मार जाए। तभी तो सरकार चुनाव कराने के मूड में बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये बात किसी से छुपी नहीं है कि भले ही Gehlot ने पायलट को सरकार से दरकिनार कर दिया हो, पर पायलट अब भी जनता के दिलों में राज करते हैं। तो अब देखना यह है कि चुनाव होते हैं या नहीं, और अगर चुनाव होते हैं तो जीत किसकी होती है। तो ये थी Rajasthan की राजनीति पर हमारी एक खास रिपोर्ट। ऐसे ही Rajasthan की राजनीति में अपडेट रहने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल Rajasthan Samvad को।